खुल जाएंगे आपके सारे रास्ते परिच्छा में सेलेक्शन ले तो सही जीवन में सब होगा हासिल तू सेलेक्शन की जित पर अड़ तो सही आधियती क्लासेश इजाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम लोग इतिहास की परमुक्ति थियां आठ से दस मिनिट में ये रवाउट लवग हम लोग समात करने जा रहे हैं तो आई ये देखते हैं इतिहास की परमुक्ति क्या क्या क्लास अच्छन परिफेसर क के जियास विपर के लिए एक्जाम के लिए मौतपूर तो हई है साथ में किसी भी गवर्मेंट के वंडरे एक्जामने से में ये सपस्ट इसमें से जरूर आते हैं ठीक है तो आए देखा जाए इतिहास की परमुक्तितियां और भाठती राष्टी आंदोलन की क्लास हम का युदि होता है 1769 में बेदरा का युद होता है 17ま grenade होता है 1773 में regulating act आता है 1344 में बहर्ट में सुप्रीम कूड के स्थाप्रा होती है याद रखेंगे अब और 1784 में पिटómo्नीक का आता है भारत में 1793 में बोर्ड आप कंट्रोल का गठन होता है, 1813 में पर्थम चार्टर एकड आता है, इसी एक के तहद भारत में प्रतिवर्स एक लाख रुपे सिच्छा पे खर्च करने का प्रवधान आता है, इसाई मसिनियों को भारत में परचार प्रसार करने के अनमति मिलती है भारत के साथ बैपार बंद हो जाता है चीन और चाय को छोड़ कर, फिर 1857 में भारत का प्रथम 133 संग्राम होता है, याद रखिएगा, पहली बार भारतियों को लगता है कि कोई वायस सक्ति जो है, हम लोग को गुलाम बनाना चाह रही है, तो पहली बार जो है 1857 में राण भारती राष्टी कांग्रेस के स्थापना होती है, डफ्रिन के समय, गवर्नर जर्रल डफ्रिन के समय 1885 में 28 दिसंबर 1885 में भारती राष्टी कांग्रेस के स्थापना होती है, पहले इसका नाम भारती राष्टी संह था, तो बाद में दादा भाय नरोजी की कहने पे संह क के जगह पे कांग्रेस नाम पड़ा इवीग जाम में पुशे जाता है। पंचम और मेरी आते हैं। के समय होता है। और 1929 में मांटेंगी चेंश फूर्ड सुधार भी आता है। 1920 में खिलाफत आंदूलन होता है। 1920 में और सवयूग आंदूलन होता है। और यह हमाई टीम द्वारा टेस्टे पर त्यार किया गया है। किसी भी चीज़ को देखेंगे आप तीन तरीके से हल करा जाएगा। सबसे पहले जो भी सिलेबस का अनुसार इस्टेंट प्रफेसर का सिलेबस है उसके अनुसार आपको प्रफेसर को यहीर मिलेगा। उसी पीडियफ प मिलेंगे। उसी प्रफेसर त्यक्राइके पढ़ेंगे तो मैक्समें्प प्रॉबम आकज़ने पर बाति सब्सक्राइएानी एक करने gitme सब्सक्राइज सार लेंगे इस के इससम को फजय कि उशनी के गया एक्जाम तक अब्डेट होता रहेगा याद रिखेगा अर्गनाइज क्लास बिल्कुल मिलेगा आपको इस टेस्ट में याद रिखेगा यूटूब पे सभी क्लासे जो है नहीं मिलते हैं कुस क्लास कुस दिनवाद अलिश्टेड हो जाता है इसमें बिल्कुल जो है सिरियल या आपको क्लास मिलेगा और टेस्ट लेने पर ही पूर रूसे आपको लाब मिल पाएगा जियस का पिर आप देखेगा कि अपनी गल्कियों को एक्जाम से पहले प्रैक्टिस करके सुधा रहें ताकि यो गल्तिया एक्जाम सेंटर में आपको जिद गिला है याद रखिएगा बाकि जो है चार बुक मेरे दोरा निकाला गया है आप चाहे तो इसे ले सकते हैं और इसमें असी माडल पेपर है अबिजन के माधियम से आ अब जो है देने से पहले सभी जीयस कोष्चन इसमें पड़े हुए है सेलेवस का अनुसार और हल करके यह आपको एक्जाम में जाना चाहिए साथ में आपको यह ओमार शीट जो है विशुल का आपको दी जा रही है आते नेक्षिस में यह जो चाहें तो वाट्सप ग्रू निक्ति होती है इसमें प्रशनाता है साइमन कमिशन की निक्ति होती है और 1928 में साइमन कमिशन का भारत आगमन होता है याद रिखेगा दोनों ध्यान से देखेंगे 1929 में भगा सिंग द्वारा केंदरी असमली में बम फेका जाता है विश्पूर की जाता है 1929 में कांग्रेश द्वारा पूर सुतनता की मांग की जाती है 1939 में सविने अवग्या अंदूलन होता है 1931 में दिती गोल में सम्मेलन होता है 1932 में त्रिती गोल में सम्मेलन होता है मातमागाध्य द्वारा, 8 अगस्त, 1942 में, 1942 में क्रिस्प मिशन का आगमन होता है, 1943 में आजाद हिंद फोच की अस्थापना होती है, 1946 में कैबिनेट मिशन का आगमन होता है, और 1946 में भारती समिधान सभा का निर्वाचन होता है 1946 में अंतरीम सरकार की अस्थापना होती है 1947 में भारती स्था की प्रात्वी होती है इसके बाद जो है यहीं आप क्लाची क्लास समाथ करते हैं जल्दी मिलते हम लोग नए वीडियो के साथ अब तक जै हिंद जै भारत सहायक सिद होगा इस इन इंग्जाम की कुंजी जीयस पेपर होता है इसमें कुछ चार बुक में 80 माडल पेपर हैं जिसमें समान अध्यान सलेबस के सभी शेतरों से महतपुर्व चुनिंदा प्रश्ण है जो की अकसर इंग्जाम में उचे जाते हैं इस बुक पैक में आपको एक ओ यमार सीट बुक और अमेजन डिलेवरी चार्ज परी मिलेगा इस बुने के लिए आप 97.95.96.2010 पर वाटसप में फार बुक लिख कर भेज सकते हैं जिसमें आपको